friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ egg bhurji की रेसिपी। ये टू इन वन रेसिपी है। इस भुर्जी से आप सैंडविच बना सकते हैं, आप इससे पराठा बना सकते हैं स्टफ़ करके, बहुत अच्छा बनता है। आप एक बार बनाएंगे तो बार बार बना के खाएंगे, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो मैंने इस भुर्जी को कैसे बनाया है और इसमें टिप्स और ट्रिक भी मैंने दिए हैं, तो आप फुल वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को ज़रूर दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई new recipe डालूँ। चलिए तो आज की रेसिपी स्टार्ट करती हूँ मैं।
Anda Bhurji बनाने के लिए यहाँ पे मैंने चार अंडे लिए हैं और इनको हमें बिल्कुल भी फेंटना नहीं है, जैसे कि हम इसको फेंट लेते हैं आमलेट बनाने के लिए, तो इसको फेंटना नहीं है अंडे की भुर्जी में। ये फर्स्ट टिप्स है आपके लिए। इसके बाद मैंने यहाँ पे ऑयल लिया है, इसमें थोड़ा जीरा डाला है और चॉप्ड ऑनियन और चिली ऐड किया है। थोड़ा सा यहाँ पे मैं साल्ट ऐड कर दूँगी ताकि ऑनियन के अंदर अच्छे से चला जाए तो और ऑनियन भी हमारी अच्छे से भुन जाए। उसके बाद यहाँ पे चॉप किए हुए टोमेटो मैंने लिए हैं, इसको भी अच्छे से भून लेंगे और इसको अच्छे तक पकने तक, गलने तक गला लेंगे। और इसके बाद हमें इसको क्या करना है, इसके बाद जब ये अच्छे से पक जाएगा और हमारा टमाटर भी अच्छे से गल जाएगा, फिर यहाँ पे मैंने धनिया पाउडर लिया है और यहाँ पे मैंने डाल लिया है थोड़ा सा पाव भाजी मसाला, जिससे कि इस भुर्जी का टेस्ट ही एकदम डिफरेंट हो जाएगा। चिली पाउडर ऐड किया मैंने, तो ये मसाला आप ज़रूर ऐड करके बनाइएगा तो एक एकदम स्ट्रीट वाला फ्लेवर आएगा इसमें, तो आप इसको भी ऐड कीजिएगा। और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस स्टेज पे हमने जो एग लिए हैं वो ऐड करेंगे और हमें इसको हाई फ्लेम पे फटाफट इसको हमको अच्छे से थोड़ा सा साल्ट इसके अनुसार डाल के और फिर हिलाते जाना है। तो फटाफट हिलाना है, नहीं तो फिर ये आ, वैसा हो जाएगा जैसे कि आमलेट का बनाते हैं उस टाइप से, तो वो नहीं करना है। तो इसको हमें इस तरह से करना है। अगर आप इस एग को अगर आप फेंट लेते हैं तो जो आपकी भुर्जी है वो वो वाला टेक्सचर नहीं आएगा उसमें, तो इसलिए हमें नहीं करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कितने अच्छे से उसके एक एक कण अच्छे से अलग होंगे और अच्छे से भुर्जी हमारी रेडी होगी। तो कंटिन्यूस हमें इसी तरह से हिलाते रहना है जब तक कि ये अपने भुर्जी की तरह नहीं हो जाता है। तो आप इसी तरह से मैं देखिए कंटिन्यू चलाते हुए ही इसको कर रही हूँ। इसी तरह से आपको भी करना है, तभी आपकी भुर्जी परफेक्ट बनेगी। तो अभी यहाँ पे भुर्जी मेरी अच्छे से बन चुकी है। अब यहाँ पे मैंने ऐड किया है चॉप किया हुआ धनिया। यहाँ पे आप कसूरी मेथी का भी यूज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे भुर्जी हमारी रेडी हो गई है और कितनी एकदम अलग-अलग अच्छी सी रेडी हुई है। तो देखिए बहुत ही अच्छी बनी है हमारी egg bhurji, एकदम एक एक दाने अलग-अलग बने हैं।
लास्ट टिप्स ये है कि यहाँ पे हमको दो चम्मच मिल्क ऐड करना है। उससे क्या होता है कि जो एग की एक स्मेल आती है, किसी किसी को नहीं पसंद होती है, तो अगर यहाँ पे ये मिल्क ऐड कर देगा तो वो एग की स्मेल एकदम चली जाती है, एकदम अलग, बिल्कुल भी इसमें एग की स्मेल नहीं आती है। और इससे डालने से भुर्जी जो है ना उसका जो टेक्सचर है और अच्छा आ जाता है। तो आप देख सकते हैं।
तो यहाँ पे मेरी भुर्जी रेडी हो गई है, मैं सर्व कर लेती हूँ इसको।
egg bhurji को सर्व कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी भुर्जी बनी है। आप ज़रूर मेरे तरीके से आप एक बार ट्राई कीजिएगा।
इस भुर्जी को आप पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं, स्टफ पराठा बना सकते हैं, स्टफ करके सैंडविच बना सकते हैं, पाव के साथ आप खा सकते हैं और बहुत ही सारे इसका यूज़ है। तो आप ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा, उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, कमेंट और शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स फैमिली में। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन मिले आपको। और फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिएगी कि आपको रेसिपी कैसी लगी और कौन सी रेसिपी आपको चाहिए, तो मैं वो लाऊंगी। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ऐसे ही अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friends, good day, take care, stay home, stay.